B A B com B S C M A M com करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्व असाइनमेंट्स और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers DAV PG college के पास, पंच मंदिरा मोड़ से दाहिने, सीवान।
सिवान में लगातार 12 घंटे हुई बारिश के बाद जहां एक तरफ लोगों ने इस बारिश को खुलकर एंजॉय किया, वहीं दूसरी तरफ इस बारिश ने सिवान के राजेंद्र स्टेडियम सहित कई मोहल्लों में नगर परिषद द्वारा हुए विकास कार्यों की भी पोल खोल दी। बता दें कि शहर के राजेंद्र स्टेडियम का पूरा मैदान अब तालाब में तब्दील हो चुका है। तस्वीरों के माध्यम से आप देख सकते हैं कि न सिर्फ राजेंद्र स्टेडियम के अंदर बल्कि उसके बाहर भी चारों तरफ सड़क भी नाले में तब्दील हो चुका है और इससे विकास कार्यों की भी पोल खुल रही है। ज्ञात हो कि हाल में सिवान के राजेंद्र स्टेडियम की खबर हमने आपको दिखाई थी, जिसमें 90 लाख रुपए की राशि से स्टेडियम के सौंदर्यीकरण के नाम पर महज खाना पूर्ति कर दी गई। स्टेडियम के बगल से जाने वाली सड़क की ऊंचाई स्टेडियम के मैदान से ऊंची है। ऐसे में बारिश का पानी स्टेडियम में लगना आम बात है और ऐसा पहली बार नहीं बल्कि हर साल होता है। बावजूद इसके इस पर किसी तरह का काम नहीं किया गया, जिससे अब आसपास के लोग जो उसमें टहलने के लिए आते हैं उनको तो कठिनाई का सामना तो करना ही पड़ेगा। साथ ही साथ ऐसे बच्चे जो उसमें क्रिकेट की प्रशिक्षण लेते हैं और जो बच्चे पुलिस भर्ती के लिए इसमें दौड़ लगाते हैं, सभी को इस कठिनाई का सामना।